प्यारे भाईयों बहेनों नमस्कार कोरोनमा हमारी के चुनोती पूर्ण समय में आप और आपके परिवार की सुरक्षा और अच्छे स्वास्तिय की कामना करती हूं वो लाखों परिवार जिनोंने अपने प्रियजनों को खोया है उनके प्रती भी दिल से अपनी संवेधना व्यक्ट करती हूं हमारा देश इस समय कोरोना की जानलेवा मुसीबत का सामना कर रहा है आप सब जानते हैं लाखों की संक्या में हमारे परिजन कोरोना से रोजाना पीरित हो रहे हैं ये संकत सभी देशवासियों के लिए परीक्षा की घरी है हमें एक दूसरे का हाथ पकड़ एक दूसरे का सहारा भी बनना है और एक दूसरे की ताकत भी मैं जानती हूँ कि मुझूदा हालात इंसानियत को हिलाद देने वाले हैं कही ओक्सीजन की कमी हैं कही दवाव का अकाल है और कही अस्पतालों में बिस्तर नहीं है यस्तिती देश के ज्यादतर राच्चों में बनी हुए है बेहत जरूरी होने पर ही घड़ों से बाहर निकले घड़ और बाहर दोनों जगा पूरी सवधाने बरते ना खुद के जीवन को खत्रे में डाले ना औरों के जितना हो सके बेदभाव चोर कर एक दूसरे की जहां तक हो सके हर संबव मदद करे रही बात सरकार की तो केंद्र और राज्य सरकारों के लिए यस समय जाग जाने और करताव्य को निभाने का है मेरा केंद्र सरकार से आगरा है कि वे सबसे पहले गरीबों की सोचे और उनका पलाएन रोकने के लिए हर एक परिवार के खाते में संख़त हतम होने तक छह हजार रुपे दाले देश में कोरोना टेस्टिंग बढ़ाई जाए दवाय ओक्सीजन और अस्पतालों के युद स्तार पर प्रबान किया जाए सारे देशवासियों के लिए कोरोना से बचाव के मुवत तीका कारण का इंतजाम को ताकि लोगों को बचाया जा सके कोरोना वक्सीन की कुमपलसरी यानि अनिवारिय लाइसिंस दिये जाए ताकि थोड़े समय में सब को वैक्सीन मिले वैक्सीन की किमत का भेदभाव बंध हो जीवन रक्षक दवायों की काला बजार बंध हो सारी इंडास्ट्रियल अक्सीजन को अस्पतालों को देने का फर्म इंतजाम हो देश के सभी राजनीटिक दलों की सहमती से राश्ट्रिय अस्तर पर कोविट से निपतने की राणनीटी बनाए जाए इस आफसर पर मैं कोविट से लव रहें सभी डाक्तर्स, नर्सिंग स्ताफ और हेल्थ वर्कर्स को नमन करती हो जो अपनी जान की बाजी लगा कर मरीजों का इलाज कर रहे हैं सातियों मैं फिर कहना चाहती हूँ कि इस संकत से पार पाने के लिए एक चुटना ही सबसे बड़ा मंत्र है हमारे देश ने इससे पहले भी बड़े बड़े संकतों का सफलत पूर्वक सामना एक जुट होकर किया है कांग्रिस पार्टी देश को कुविद संकत से बचाने के लिए केंद्र सरकार की ओर से उताएं जाने वाले हर जरूरी कादम में साथ देगी मुझे पूर्य उमीद है कि आप कोरोना संकत की गंभीर्त को समस्ते हुए एक नागरिक के रूप में अपना भरपूर योगदान देंगे आशकर करती हूँ कि हम सब की कोशिशों से देश इस संकत से पार पाने में जल्दी ही सफल होगा जै हिंद